नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल ADDA GURU पे। भाई सबसे पहले शुक्रिया आप सब लोगों का, भाई क्या प्यार दिया आप लोगों ने लास्ट वीडियो में। और भाई मैच भी वैसा ही गया जैसा मैंने आप लोगों को लाइव सेशन में कहा और वीडियो में समझाया था। आज का जैकपॉट मैच होने वाला है इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के बीच में। आपको मैं कल का एक जायजा दे दूं, इफ्तिकार के बारे में लाइव सेशन में बोला था भाई इंपॉर्टेंट होगा, सी असलंका इंपॉर्टेंट होगा। जैसा जिस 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 खिलाड़ी रिजवान, भाई मैंने कहा था कैप्टन बना सकते हो, देखो रिजवान चल के आया है। हाँ, कुशल मेंडिस के बारे में मैंने ज़्यादा नहीं कहा था, लेकिन एक चीज़ मैंने कहा था भाई अच्छे आंकड़े हैं, स्टैट्स जो है प्लेयर्स के सामने फंसता कम है, तो इसको आप ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। स्टैट्स वैसे पाकिस्तान के खिलाफ बहुत ख़राब था, लेकिन उस वेन्यू पे इतना अच्छा था कि मैंने आप लोगों को ये चीज़ बताया था चाहो तो ट्राई कर लेना, और वैसा ही हुआ। तो भाई कहीं ना कहीं आज भी अगर आपको जानना है कि विराट कोहली का वीकनेस क्या है, रोहित शर्मा का वीकनेस क्या है, सब चीज मैं बताने वाला हूं ए टू जेड। और भाई कल की तरह वीडियो में प्यार देना, और भाई थैंक यू सो मच भाई, मजा आया कल के वीडियो में, आप लोगों ने इतना प्यार दिया, कमेंट में भाई इतना अच्छा अच्छा लिखा। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं भाई। इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के बीच में ट्वेल्थ ASIACUP का मैच होने वाला है, जो कि तीन बजे स्टार्ट हो जाएगा। सेम आर प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो में यह मैच होने वाला है। क्या पिच रिपोर्ट है, सबसे पहले बात करते हैं भाई बारिश का जो चक्कर चल रहा है, इसकी वजह से आप लोगों को देखने को मिल रहा है कई बार फास्ट बॉलर्स अच्छे चल जा रहे हैं। जब हमने पाकिस्तान इंडिया का मैच देखा था, शाहीन शाह अफरीदी, हरीश रॉफ, नसीम शाह इतने जबरदस्त विकेट निकाल रहे थे। क्यों? क्योंकि बार बार बारिश हो रहा था और बारिश के चक्कर में कितना नमी है उसके चक्कर में स्किड हो रहा था बॉल, फास्ट बॉलर्स को मदद मिल रहा था। अगर बारिश नहीं हो रहा है, नॉर्मल मैच हो रहा है, दिन के दिन ठीक है, अच्छा खासा दिन निकल रहा है, धूप निकल रहा है, तो भाई एक ज़बरदस्त मैच, स्पिनर्स को बहुत ज़बरदस्त मदद मिलता है आर प्रेमदासा स्टेडियम में। और अगर बारिश बीच बीच में ये कंटिन्यूसली रुक रुक का मैच चल रहा है तो फास्ट बॉलर्स बार बार गेम में आएंगे, ध्यान में रखना, तब मुश्किल हो जाएगा स्पिनर्स के लिए। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर स्पिनर्स अच्छे चलते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो पिच रिपोर्ट मैंने आप लोगों को बता दिया। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं भाई, ये सारा पिच रिपोर्ट मैंने कल ही बता दिया था। अब बात करते हैं पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। देखो भाई एक चीज आपसे रिक्वेस्ट है, मैं आप लोगों को बार-बार बताता हूं, पॉसिबल प्लेइंग इलेवन में कल भी मैंने बताया था कि फखर जमान खेल सकता है, लेकिन उन्होंने पहले से स्क्वाड जारी कर दिया था, लेकिन कंडीशंस देखते हुए चेंज करते रहते हैं। यहां पर इंडिया भी कुछ ना कुछ चेंजेस कर सकते हैं। मैंने अभी के लिए दे रखा है, जब मैं वीडियो बना रहा हूं तब तक मेरे पास कोई न्यूज़ नहीं है। हाँ, कुछ भी अपडेट होता है वो मैं लाइव सेशन में बता दिया करूंगा, है ना। तो ये सब टिप्पणी मत करना कि ये नहीं खेल रहा वो नहीं, वो सारा चीज़ कवर हो जाएगा भाई, बाद में हम लोग कवर कर देंगे लाइव सेशन में। और TELEGRAM पे मैं बताता ही हूँ, तो TELEGRAM पे इस वजह से जुड़ना बहुत जरूरी है। TELEGRAM का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है, पहले कमेंट में, पहले कमेंट में जाइए, ADDA GURU नाम से पहला कमेंट पिंड है, और उस पर अगर क्लिक करेंगे तो भाई हमारे चैनल पर जुड़ जाएंगे। शुरू, शुरू करते हैं आज का मैच ताबड़तोड़ के साथ में। भाई देखो पाँच मिनट दे देना और पाँच मिनट में आपको समझ में आ जाएगा वीडियो कितना ज़बरदस्त बनाता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा भाई कि क्या होता है मैच में।
मजा आ जाएगा। कल जिसने देखा था वो आज तो दोबारा आएंगे, दोबारा देखेंगे, लेकिन अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो भाई पांच मिनट दे दो बस, उसके बाद में आप खुद ही आओगे, सब्सक्राइब कर दोगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रोहित शर्मा की। देखो भाई, right hand batsman Shubman Gill right hand, Shreyas Iyer, Virat Kohli जो भी खेलते हैं right hand batsman, KL Rahul right hand batsman, Ishan Kishan यहां पर से लेफ्ट हैंड है, अगर सूर्य कुमार यादव खेलते हैं तो राइट हैंड। तो राइट हैंड कॉम्बिनेशन लगातार आ रहा है, तो राइट हैंड कॉम्बिनेशन के सामने कौन फंसते हैं, किसको कौन फंसा सकता है स्पिन विकेट पे? भाई left arm orthodox Shakib Al Hasan, Virat Kohli तक को फंसा चुके हैं शाकिब अल हसन। बताएंगे भाई, आगे बताऊंगा, पांच बार फंसा चुके हैं, आगे बताऊंगा सारा स्टैट्स, किसका वीकनेस किसके सामने है भाई। तो शुरू से एंड तक इस वीडियो देखिए। तो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के हिसाब से हम लोग लेफ्ट हैंड राइट हैंड का कॉम्बिनेशन चेक कर लेंगे। हाँ, अगर ईशान किशन खेलते तो लेफ्ट आर्म आगे, लेफ्ट हैंड बैट्समैन। साथ ही साथ में यहां पर से बात करें Jadeja left hand, Axar Patel left hand, तो ऑलरेडी तीन लेफ्ट हैंड ही है। तो शुरुआत में अगर मैं बात करूं बांग्लादेश की तरफ से मेहंदी हसन, देखो बैटिंग भी कर रहा है ऊपर में और ऑफ स्पिन अटैक भी है, तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही खराब रहेगा, अच्छा कर सकता है मेहंदी हसन मिराज, बैटिंग से भी और फिर बॉलिंग से भी मौका बन रहा है। लेकिन ध्यान में रखिएगा, अगर ईशान किशन नहीं खेलता तो चांस थोड़ा कम बनेगा, बॉलिंग थोड़े कम मिलेंगे, ओवर्स कटेंगे, तो उसके ओवर्स किसको मिलेंगे? नुसुम अहमद को मिल जाएंगे। Left arm orthodox Shakib Al Hasan दोनों मिलके भाई राइट हैंड के सामने ज़्यादा से ज़्यादा ओवर करवाते हुए दिखेंगे। और ये गलती करते हैं, फंसते हैं, कौन कौन फंसते हैं मैं आगे बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले प्लेइंग इलेवन देख लो, हार्दिक पांड्या, जाडेजा, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह, या फिर मोहम्मद शमी, कोई भी खेल सकता है। कुछ चेंजेस यहां पर, कुछ रेस्ट दे सकते हैं अपने प्लेयर्स को, वो बाद में देख लेंगे किसको रेस्ट मिल रहा है, ठीक है। बात करते हैं बांग्लादेश की तरफ से, होपफुली भाई सेम प्लेइंग इलेवन के साथ में जाएंगे, ज़्यादा चेंजेस नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी अगर कोई चेंजेस होता है भाई बता दिया हूँ, बता दूंगा मैं लाइव सेशन में या फिर टेलीग्राम पे, पता है आपको कहाँ मिलेगा टेलीग्राम का लिंक। मोहम्मद नैफ, मेहंदी हसन मिराज, लिटन दास, शाकिब अल हसन, तौहीद हृदय, आफिफ हुसैन, शमीम हुसैन, तस्कीन अहमद, नुसुम अहमद, हसन महमूद और शरीफुल इस्लाम, ये ध्यान में रखिएगा। अब इनमें लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर देखो कौन है, शोरीफुल इस्लाम, मीडियम भी करवाते हैं, फास्ट बॉलिंग भी करवाते हैं। इंडिया के बल्लेबाज फंसते हैं लेफ्ट आर्म पे, ध्यान में रखिएगा। शोरीफुल इस्लाम बहुत इंपॉर्टेंट होगा इस मैच में और गजब का पंटर पिक निकाल के आपको वन साइडेड विनिंग करवा सकता है। साथ ही साथ में नुसुम अहमद एक ट्रम्प कार्ड पिक हो सकता है, क्यों? क्योंकि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स से कई बार फंसते हैं इंडियन बैट्समैन। आपने देखा था ना भाई, किसने, दुनित वेलालागे ने भाई पांच विकेट निकाल दिया था टॉप ऑर्डर पे लगातार, रोहित शर्मा, शुभमन गिल, विराट कोहली निकाल के दिया। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स फंसते हैं, स्पिन पिच पे फंसते हैं, बार बार बता रहा हूं भाई। शाकिब अल हसन एक जबरदस्त पिक है ही, वो तो सबके पास है, लेकिन ये एक ट्रम्प कार्ड पिक हो सकते हैं नासिम, ठीक है, नुसुम अहमद। वहीं पे अगर मैं बात करूं ऑफ स्पिन ज़्यादा नहीं, ऑफ स्पिन की हम उम्मीद करते हैं यहां पर से मेहंदी हसन मिराज से ज़्यादा और कुछ जाएंगे नहीं। चलिए ये टीम कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं भाई किसके क्या स्टैट्स है और कौन कहां फंसता है।
सबसे पहले रोहित शर्मा भाई थम्स अप लाइक कर दोगे गजब का। अब देखो क्या प्रिडिक्शन स्टार्ट हो रहा है भाई, अब देखो समझो कितना मेहनत लगता है वीडियो बनाने में और स्टैट्स निकालने में। जाग जाग के भाई आंखों के नीचे काले पड़ने लगे हैं। तो भाई देखो इसके लिए एक लाइक जरूर कर देना, ठीक है। Rohit Sharma right hand batsman, 30 अप्रैल को बर्थडे है, ध्यान में रखने का, इस चीज़ पर हमेशा फोकस करना। जिस दिन जन्मदिन होगा उस बंदे को ले लेना, कई बार वो ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देते हैं, one of the best pick रहता है, ठीक है। तो 30 अप्रैल है तो यहाँ पर बर्थडे नहीं है तो ठीक है, राइट हैंड बैट्समैन है, राइट हैंड बैट्समैन है तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने कितने बार फंसा है देखो, 121 गेंद खेला है, 98 रन बनाया है, नो डाउट वो रन ठीक ठाक बनाया है, अच्छा बनाया है, दो बार फंसा भी है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स पे, तो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल नहीं है, ठीक ठाक खेलता है। फर्स्ट कहाँ रहा है? फर्स्ट रहा है लेफ्ट आर्म पेसर्स पे। तो वीकनेस क्या है? Left arm Shoriful Islam, weakness देखो, वीकनेस कहाँ है? Left arm fast bowler, left arm medium pacer, इन पे फंसते हैं। 45 गेंद पर 51 रन बनाए और दो बार फंस चुके हैं, ये इनका वीकनेस है। ऑफ स्पिन इनके सामने बहुत कम आता है, अगर टॉप ऑर्डर में इनके साथ में कोई लेफ्ट हैंड ही हो तभी इनके सामने आते हो, कई बार गलती करते हैं, लेकिन वो मौके शायद से नहीं बनेंगे क्योंकि लगातार जो है राइट हैंड ही बैट्समैन है, ठीक है। तो आप लोगों को क्या देखने को मिलेगा, इनका जो विकेट कौन गिरा सकता है, शोरीफुल इस्लाम या फिर तस्किन अहमद भी ले सकता है, या फिर आपको देखने को मिलेगा Shakib Al Hasan, left arm orthodox पे भी ये फंसते हैं, गलती करते हैं, तो ये इनका वीकनेस है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा ये क्या करते हैं, राइट आर्म फास्ट बॉलर्स के सामने बहुत बढ़िया करते हैं, बढ़िया खेल जाते हैं, ठीक है। और ऑफ स्पिन के सामने भी ठीक ठाक है। अगर मैं बात करूं तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स भी ठीक खेल जाते हैं, ऐसा नहीं है खराब खेलते, स्पिन बढ़िया खेल रहे हैं, नो डाउट अच्छा है। फंस ज़्यादा रहे हैं left arm pacers, left arm left arm bowlers के सामने ज़्यादा फंस रहे हैं, ठीक है। रोहित शर्मा। नेक्स्ट पिक की बात करते हैं, और हाँ इनके परफॉर्मेंस देख लो, ये भी तो देखना बहुत ज़रूरी है। 13 मैच खेले हैं इस सीजन, 577 रन बना चुके हैं, 52 का इनका एवरेज है 2022 में, 2023 में सॉरी। अगेंस्ट में अगर मैं बांग्लादेश के खिलाफ मैं बात करूं, 15 मैच में 778 रन, 61 का एवरेज है भाई बंदे का, बहुत जबरदस्त कर रहा है, हर मैच में बढ़िया रन बनाता है बांग्लादेश के खिलाफ। श्रीलंका में जब भी मैच होता है, श्रीलंका में जब भी खेलते हैं, 30 मैच खेल चुके हैं अभी तक अपने करियर की बात नहीं, हाँ अपने करियर में भाई 30 मैच खेल चुके हैं श्रीलंका में, ODI मैच खेल चुके हैं, 777 रन बना चुके हैं और 29 का इसका एवरेज है। कहीं ना कहीं वो एवरेज जरूर गिरा है क्योंकि वो श्रीलंका का पिच जो है स्लो विकेट है, मतलब बल्लेबाजों को ज़्यादा मदद नहीं देता है, ये आप लोगों को भी पता है, इस वजह से वो थोड़ा सा गिरा हुआ है, लेकिन बढ़िया करता है, अच्छा पिक होगा, है अच्छा पिक, गलती करता है लेकिन बढ़िया पिक रहेगा इस मैच में, फॉर्म अच्छा है अभी। नेक्स्ट प्लेयर्स की बात करें, शुभमन गिल भाई नो डाउट बेहतरीन है। इनका सबसे पहले वीकनेस की बात करते हैं, वीकनेस क्या है? वीकनेस सेम है भाई, ये इंडियन बैट्समैन है, इंडियन बैट्समैन के सबका वीकनेस एक है, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर। यहाँ पर देखो अट्ठावन, फिफ्टी एट गेंद पर 60 रन बनाकर दो बार विकेट निकाल चुके हैं, तो शोरीफुल इस्लाम बहुत इंपॉर्टेंट होगा इस मैच में भाई, लेफ्ट आर्म पेसर है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स 244 गेंद पे 234 रन, 4 बार आउट, ज़्यादा स्ट्रगल नहीं है।
गलती फिर भी करते हैं कई बार, ध्यान में रखिएगा। जैसे पिछले मैच में गलती किया था, गलती करके विकेट गया था, ऐसे ही विकेट गिर, गिर सकता है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स में फंसते हैं, लेकिन अगर ठीक ठाक खेल जाए भाई, पिछले बार गलती किया, इस बार सोच सोच सकते हैं कि ठीक है आराम आराम से खेलते हैं, इनको ज़्यादा अटक ना करो, उनकी बॉलिंग पे ज़्यादा गलती ना करे, गलत बॉल पे गलत शॉट ना ले ले, मतलब सही बॉल पे गलत शॉट ना ले ले, ये चीज़ हो सकता है। ऑफ स्पिन पे भाई ये आउट ही नहीं होते, तो इनके सामने आउट ऑफ स्पिन लाना भी बेकार है, स्पिन के ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो देखो 19 run, 58, 67 not out, 10 run, पिचासी रन, रिसेंट फॉर्म बढ़िया है। करियर की अभी 2023 की बात करूं, रिसेंट फॉर्म 16 मैच में 904 रन, 64 का एवरेज है ODI में। बांग्लादेश के खिलाफ पहला मैच होगा। साथ ही साथ में श्रीलंका में जब भी खेलते हैं, अभी तक चार मैच खेल चुके हैं, चार मैच में एक सौ चौवन, इक्यावन का इनका एवरेज है, बढ़िया रन बना रहे हैं। तो सिंपल सी बात है भाई, pick must pick, must have pick है अपना, लेना चाहिए क्योंकि बढ़िया एवरेज बढ़िया है, सही जा रहा है। <clears throat> आते हैं विराट कोहली पे। <coughs> सॉरी, विराट कोहली क्या ही बंदा है भाई। Virat Kohli right hand batsman, पांच नवंबर को बर्थडे। रिसेंट फॉर्म की बात करूं, पचपन का इसका एवरेज है। 2023 में 546, 14 मैच में 556 रन बना चुके, 19 मैच खेले हैं बांग्लादेश के खिलाफ। रन देखो भाई 1097, 73 का एवरेज है विराट कोहली का बांग्लादेश के खिलाफ। गजब भाई, गजब करता है ये बांग्लादेश के खिलाफ। साथ ही साथ में वेन्यू से भी मदद मिल रहा है। 27 मैच में 1028 रन बना चुका है, 48 का एवरेज है श्रीलंका में अभी तक, बहुत बढ़िया रन बना रहा है। फंसते कहाँ हैं? फंसते सिर्फ एक ही बात है, ये फिर भी थोड़ा कम फंसते हैं। लेफ्ट आर्म पे देखो कम फंसे हैं, छप्पन गेंद पे चौवन रन बना चुके हैं और एक बार विकेट। लेफ्ट आर्म पेसर है, शुरुआत में दिक्कत किसको है? शुभमन गिल और रोहित शर्मा को दिक्कत है। यहाँ विराट कोहली के सामने शायद से लेफ्ट आर्म पेसर ना दिखे, तब तक हो जाए, हो सकता है वही खेले, और जब आएंगे लेफ्ट आर्म पेसर्स को बढ़िया खेल सकते। ये फंसते कहाँ हैं? ये फंसते शाकिब अल हसन पे। देखो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स पिछले मैच में देखा था अपना, दुनित बैनर आगे कैसे विकेट निकाल के आते। देखो 243, 172 रन, अट्ठाईस, आठ बार विकेट निकाल चुका है। तो ये लेफ्ट आर्म पेसर्स को फिर भी थोड़ा ठीक खेल जाता है। हाँ लेफ्ट आर्म मीडियम मैं था शोरीफुल इस्लाम के सामने इनका तब भी दिक्कत रहेगा, मैं बता रहा हूँ। इंडिया का बैट्समैन है, वीकनेस है, ये वीकनेस है इंडिया के बैट्समैन की। साथ ही साथ में लेफ्ट आर्म समझ गए ना, शाकिब अल हसन के साथ में सामने, नुसुम अहमद के सामने इनका वीकनेस रहेगा भाई, विकेट निकल सकता है, ध्यान में रखिएगा। ये दोनों ट्रम्प पिक हो सकते हैं बांग्लादेश की तरफ से, ठीक है। बाकी ऑफ स्पिन के सामने उतना आउट नहीं होते। रिसेंट फॉर्म देखो, तीन रन, फिर 122 रन नॉट आउट गए, बैटिंग का मौका नहीं मिला, चार रन बैटिंग का मौका नहीं मिला, चौवन रन, इकतीस रन, छत्तीस, चार रन, छत्तीस रन, बढ़िया रन बना रहे हैं। एवरेज आपको बता चुका हूँ, बहुत बढ़िया है, मस्त पिक है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं, वेन्यू में से भी मदद है, साथ ही साथ में इसके खिलाफ भी बढ़िया खेल रहे हैं बांग्लादेश के खिलाफ। <clears throat> अब बात करते हैं हम लोग के एल राहुल की बात। भाई आप कहोगे सबको तो भाई अभी मैं सबको नहीं कह रहा हूँ, मैं आगे आता हूँ, ठीक है, आगे आऊँगा तब आप लोग समझ पाएंगे। मैं अभी वीकनेस बता रहा हूँ और आपको क्या करना है, क्या लेना है, नहीं लेना, वो आपकी मर्जी है, बाकी है कि नहीं है। तो भाई बात करते हैं यहाँ पर से केएल राहुल भाई राइट हैंड बैट्समैन, आठ अठारह अप्रैल को बर्थडे है, आठ मैच में तीन सौ छिहत्तर रन बनाए, 75 का एवरेज है 2023 में, बहुत बेहतरीन ODI मैचेस खेल रहे हैं। चार मैच में एक सौ बहत्तर रन, 43 का इनका एवरेज है बांग्लादेश के खिलाफ, बहुत बढ़िया रन बना रहे हैं, एवरेज बढ़िया है। छः मैच में श्रीलंका में, क्योंकि श्रीलंका में मैच है, श्रीलंका में एक सौ अठहत्तर रन बना चुके, चौवालीस का इसका एवरेज है, बढ़िया पिक है, ड्रॉप मत करना, गलती करते करने दो, लेकिन खिलाड़ी तो यही है ना, चार खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी इनकी भी दिक्कत क्या है, लेफ्ट आर्म पिचासी गेंद पर 94 रन, दो बार विकेट गवा चुके हैं। इनके सामने भी लेफ्ट आर्म पेसर्स कम आएंगे, तो ये प्रॉब्लम इनके सामने तो नहीं होने वाला केएल राहुल के सामने, तो ध्यान में रखें कि वो क्यों शोरीफुल इस्लाम पहले ओवर कुछ ओवर करवा देंगे, बाद में शांत बैठेंगे। फंसते ये भी कहाँ है, ये भी थोड़ा शाकिब अल हसन के फंस रहे हैं, नुसुम अहमद पे फंस सकते हैं। कहाँ फंस रहे हैं, एक सौ पिचासी, वन एटी सेवन, चार बार विकेट गवा चुके हैं। ऑफ स्पिन पे भी कई बार फंसे हैं, ईशान किशन आ गए, मान लो उसके सामने ऑफ स्पिन लगाए, लेके आ गए मेहंदी हसन मिराज को, तो ऑफ स्पिन पे भी थोड़े बहुत फंस जाते हैं, कई बार गलती कर देते हैं, लेकिन ज़्यादा गलती नहीं है। वन फिफ्टी सेवन बॉल एक सौ पैंतीस रन, तो यहाँ पर भाई बढ़िया है, मस्ट पिक है केएल राहुल और आपका विराट कोहली। इसके सामने देखो लेफ्ट आर्म पेसर्स को दिक्कत है, लेकिन इन दोनों के सामने जब तक बैटिंग आएगा तब तक वो उस अपने पहले शुरुआती ओवर कर चुका होगा, है कि नहीं। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, पिक बढ़िया है, मस्ट है पिक है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी आप लोग ट्राई कर सकते हो, ग्रैंड लीग में बहुत बढ़िया रहेगा। विराट कोहली और आपका केएल राहुल, ये दो चॉइसेस जो है कैप्टनसी के बहुत अच्छे चॉइसेस है। अब बात करते हैं रिसेंट फॉर्म की, तो ये तो मैं बता चुका हूँ। 39, देखो बंदा रन कितना बना रहा है लास्ट मैच में, 39, 111 नॉट आउट, 32, 9, 75 नॉट आउट, तो भाई रेगुलरली बढ़िया कर रहा है, इसलिए कह रहा हूँ कैप्टन वाइस कैप्टनसी का बेहतरीन चॉइस। आते हैं भाई, अब आते हैं ईशान किशन पे। ये बंदे को मौका मिल रहा है तो भाई छोड़ नहीं रहा है, और क्या यार क्या ही बैटिंग कर रहा है बंदा। रिसेंट फॉर्म देखो इसका, हर एक मैच में जब जब मौका मिला है, देखो 33 रन, बैटिंग का मौका नहीं, बैटिंग का मौका नहीं मिला, बयासी रन, सतहत्तर रन, पचपन रन, 52 रन, मौका मिल रहा है तो भाई छोड़ नहीं रहा है, बहुत अच्छा है इस टाइम फॉर्म में। ऐसे खिलाड़ियों को ज़रूर लेके चलना चाहिए अपने भाई, अभी वर्ल्ड कप सामने इनका भाई बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होने वाला है। ईशान किशन की बात करते हैं, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, फंसेंगे कहाँ, ऑफ स्पिन पे। कितना स्ट्रगल है ऑफ स्पिन पे, देखो स्पिन पे फंसते कम है, एक सौ इकसठ गेंद पर एक सौ बहत्तर रन, एक बार ही आउट, तो भाई दिक्कत तो है। मेहंदी हसन मिराज के लिए दिक्कत तो है, क्योंकि ऑफ स्पिन पे ये फंस नहीं रहे, लेफ्ट हैंड ही ये है, ये नहीं फंस रहे भाई, वो सिर्फ बैटिंग बैटिंग से कुछ दे पाएंगे अगर देते हैं तो। फंसेंगे कहाँ, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स 197, 90 रन, पांच बार फंसे हैं, शाकिब अल हसन और नुसुम अहमद पे फंस सकते हैं। समझ गए आया भाई।
लेफ्ट आर्म पेसर पाँच बॉल पे पाँच बॉल खेला, एक रन बनाया। इनके सामने थोड़े लेफ्ट आर्म कम ही आते, पहले ही शुरुआत में ओवर डाल देते हैं टॉप ऑर्डर बैट्समैन पे। तो इनका जो है बढ़िया रहता है, इस वजह से ये रेगुलरली अच्छा कर रहे हैं, स्पिन के बढ़िया खिलाड़ी है और इनके सामने स्पिन ही आता है। सिर्फ और सिर्फ परेशानी कहाँ है, स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स पे, ठीक है, जो कि उल्टा है। इनके सामने ऑफ स्पिनर पे फंसना चाहिए, ये फंसते हैं किस पे, स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स पे, यहाँ पे फंस रहे हैं बंदे। बाकी 43 का इस श्रीलंका में खेल रहे, 43 का एवरेज है श्रीलंका में। बाकी अगेंस्ट में भाई 210, एक मैच में 210 रन बनाया भाई बंदे ने। यही तो देखो ना, एक मैच 210 रन, और लेफ्ट हैंड कॉम्बिनेशन उतारने के लिए, क्योंकि उनके पास में क्या है, लेग ब्रेक नहीं है, ठीक है, तो उनके पास में ऑफ स्पिन है या तो स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। बंदे को फिर से चौथे नंबर पे लाया जा सकता है, ट्रंप पिक कर सकते हो भाई, ग्रैंड लीग में बहुत लोग मिस करेंगे, ट्रंप पिक होगा भाई, ठीक है, क्योंकि पिछले मैच में देखा था इंडिया ने क्या किया था, टॉप ऑर्डर पे प्रमोट कर दिया था। प्रमोट करते ही भाई ये करता है बंदा, समझ रहे हो, ये ट्रंप पिक नजर आ रहा है कुछ, ठीक है। तो यहाँ पर से आपको ईशान किशन के बारे में भी मैंने बता दिया है भाई हर एक चीज़, तो ये चीज़ हो गया। अब आते हैं भाई हार्दिक पांड्या पे। ज़्यादा मैं नहीं बोलना चाहूँगा, ये बंदा बॉलिंग करवा रहा है, फॉर्म बहुत बढ़िया है, नो डाउट नो प्रॉब्लम भाई। लेकिन अगर मैं बात करूं, आप देखें तो रेगुलरली इनको विकेट भी मिल रहा है। देखो 15 मैच में 13 विकेट, 372 रन बना चुके हैं। जहां अगर कोई टॉप ऑर्डर पे बैट्समैन फंस जा रहा है, यहां तक भाई बैटिंग आ रहा है, नो डाउट बैटिंग आ रहा है, और बैटिंग आ रहा है तो अच्छा कर रहे हैं, साथ ही साथ में विकेट भी निकाल रहे हैं, क्योंकि ये ओवर भी करवा रहे हैं। 15 मैच में 13 विकेट, बांग्लादेश के खिलाफ 2 मैच खेला, 3 विकेट निकाल चुके हैं। साथ ही साथ में इस वेन्यू पे भी 11 मैच में 9 विकेट निकाल चुके, 130 रन बना चुके हैं श्रीलंका में, तो बहुत बढ़िया। ड्रीम पे अगर आप लोग खेल रहे हो हार्दिक पांड्या को ले लो, क्योंकि बाकी जगह पे तो शायद इतने ऑलराउंडर आप ले ही नहीं पाओगे। तो हार्दिक पांड्या को ड्रीम पे जरूर ले लेना, भले ही आप रोहित शर्मा और शुभमन गिल में से किसी एक को रिस्क ले लेना, क्योंकि वो लेफ्ट आर्म गेंदबाज पे फंस सकते हैं और फिर जो बैटिंग करेंगे वो नीचे के बैटिंग बैट्समैन ज़्यादा अच्छे चलने के चांसेस बन सकते हैं, ठीक है। शरीफुल इस्लाम अच्छा कर रहा है। इनकी सबसे बड़ी वीकनेस क्या है, इनका वीकनेस है भाई देखो, ज़्यादा वीकनेस नहीं है वैसे, स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स वही 91 गेंद पर 73 रन और दो बार, फिर भी रन तो बना दिया ना बंदे ने, ठीक है। बाकी 11 अक्टूबर के इनका बर्थडे होता है। बाकी फॉर्म की बात करें, ये आपके सामने रेगुलरली विकेट भी निकाल रहा है। जब टीम पूरा बिखर जाता है तब इनके बल्लेबाजी से ये बहुत अच्छा निकल के आता है और बढ़िया बढ़िया बैटिंग करते हैं। हाँ, जाडेजा सर की बात करें भाई, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर, सामने राइट हैंड ही होंगे तो ये बॉलिंग करवाएंगे। 10 मैच में भाई 10 विकेट निकाल चुके हैं, 26 का एवरेज है, 131 रन बना चुके हैं इस साल। साथ ही साथ में सामने बांग्लादेश के खिलाफ 11 मैच में 11 विकेट, 101 रन बना चुके हैं, 33 का एवरेज है अगेंस्ट में। साथ ही साथ में 13 मैच में 146 रन, 12 विकेट निकाल चुके हैं इन मतलब श्रीलंका में 13 मैच में 12 विकेट निकाल चुके हैं। विकेट टेकर हैं, विकेट निकालते हैं और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है तो भाई इंपॉर्टेंट है, स्पिन फ्रेंडली विकेट है, ठीक है। तो ये भी काफ़ी है। लास्ट मैच में 2 विकेट, 0 विकेट, 3 wicket, donut bat, 0 wicket, 0 wicket, थोड़ा सा फॉर्म खराब चल रहा है लेकिन ये कर जाते वो कमाल, ठीक है। तो आपके लिए एक अच्छे पिक हैं।
अक्षर पटेल की बात करें, लास्ट मैच में भाई बैटिंग करके दिया बंदे ने, साथ ही साथ में बॉलिंग भी करवाता, लेकिन इनके आंकड़े थोड़े ख़राब चल रहे, उतना ज़्यादा अच्छी बॉलिंग नहीं करवाते, सिर्फ विकेट टू विकेट डालते रहते, ऐसा करके भाई साइड में डालते हैं, तो विकेट टू विकेट डालते रहते, बस कोई गलती करता है बैट्समैन तभी फंसता है, ज़्यादा इनकी बॉल में टर्न नहीं रहता। तो एक ठीक ठाक पिक है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, बीस जनवरी को इनका बर्थडे होता है। बाकी अगर मैं बात करूँ सात मैच में तीन विकेट इस साल, अगेंस्ट में बात करें सात मैच में पाँच विकेट निकाल चुके हैं, पाँच मैच में छः विकेट निकाल चुके हैं इन कंट्री में, मतलब ज़्यादा विकेट की मैं उम्मीद नहीं कर रहा हूँ, गुच्छों में जो है वो <laughs> फिर से कुलदीप ही होता है ज़्यादातर निकाल जाए, ठीक है। आते हैं कुलदीप पे भाई, ये बंदा दो मैच जिता चुका है और लोग इसको ड्रॉप क्यों कर रहे हैं भाई? बांग्लादेश के भाई एक एक बैट्समैन इनके सामने भाई स्ट्रगल करते, एक एक बैट्समैन लिखवा के ले लो, अभी ले लो। आप लोगों को पता है स्पिन फ्रेंडली विकेट है बांग्लादेश की, क्या आप लोगों ने देखा ना भाई अभी दो मैच में क्या आग लगा के आए हैं ये, ठीक है। श्रीलंका तक भाई फंस रहे थे। तो लेफ्ट हैंड चीना मैन है, बहुत ज़बरदस्त, चौदह दिसंबर को बर्थडे होता है, पंद्रह मैच में इकतीस विकेट, तीन मैच में चार विकेट, आठ मैच में चौदह विकेट निकाल चुके हैं श्रीलंका में। अभी रिसेंटली आप लोगों ने देखा आठ मैच में चौदह विकेट, आंकड़े तो देखो। बांग्लादेश के खिलाफ थोड़ा सा कमज़ोर ज़रूर रहे हैं, तीन मैच में चौदह विकेट निकाले हैं, लेकिन इस वेन्यू से थोड़ा सा मदद है। चीना मैन है, बांग्लादेश के ज़रूर फंसते ज़रूर है बैट्समैन, ठीक है। तो ये आपके लिए मस्ट है पिक है। अभी फॉर्म बहुत ज़बरदस्त, चार विकेट, पाँच wicket, zero wicket, do not ball, दो विकेट, एक विकेट, चार विकेट, भाई कुच्छों में विकेट निकाल रहे हैं, ठीक है। कुलदीप यादव। मोहम्मद सिराज की बात करते हैं, बारह मैच में तेईस विकेट, मस्ट है पिक है। पहले इनिंग में बॉलिंग आ रहा है, आप अच्छा खासा ट्राई कर सकते हैं। कारण यह है कि ये जो है विकेट टेकिंग नेचर के हैं, जानते हैं कहाँ लाइन लेंथ डालना है, और साथ ही साथ में तेरह मार्च को इनका बर्थडे, राइट आर्म फास्ट है, तेरह मतलब बारह मैच में तेईस विकेट गजब के आंकड़े हैं। अगेंस्ट में भी तीन मैच में छः विकेट निकाल चुके हैं, चार मैच में चार विकेट निकाल चुके हैं। इस मतलब श्रीलंका में थोड़ा सा टर्न कम मिल रहा है, लेकिन बढ़िया कर रहे हैं, बंदा अच्छा कर सकता है, तो आप लोग अपने टीम में जगह बना सकते हो। पहले इनिंग में बॉलिंग आता है तो ट्राई करना। जसप्रीत बुमराह भाई डेथ ओवर्स करवाएंगे, पहले इनिंग में बॉलिंग आता है मस्ट हैव, सेकंड इनिंग में आता है मस्ट हैव, क्योंकि सामने वाले टीम का शुरुआती जो बल्लेबाज है ना वो ज़्यादा अच्छे फॉर्म में नहीं है, विकेट निकाल के जा सकता है बंदा। तो देखो तीन मैच में तीन विकेट इस साल निकाल चुके हैं, बाकी तीन मैच में दस विकेट निकाल चुके हैं। अगेंस्ट बांग्लादेश के खिलाफ चार मैच में दस विकेट निकाल चुका बंदा, विकेट निकालता है। बांग्लादेश के स्ट्रगल करते हैं इनके सामने, ये यॉर्कर के सामने फंसते हैं बांग्लादेश के खिलाड़ी। बाकी बात करें आठ मैच में अट्ठारह विकेट निकाल चुके हैं श्रीलंका में, जब भी खेलते हैं विकेट विकेट लेस कम ही जाते हैं, ज़्यादातर विकेट निकाल के देते हैं। रिसेंट फॉर्म दो मैच में एक विकेट, क्योंकि इंजरी के बाद आ रहे हैं। ये भाई बुमराह की कमाल है। अब आते हैं हम लोग बांग्लादेश के प्लेयर्स पे, तो भाई यहाँ से आप लोग समझ जाओगे कि क्या क्या करना चाहिए, क्या क्या नहीं करना चाहिए। भाई फॉर्म देखो, छः मैच में चौरानबे, पंद्रह के इनका एवरेज है इस बार। भाई बल्लेबाज उतना अच्छा नहीं कर रहे श्रीलंका में, भाई दो मैच में सैंतीस रन अट्ठारह, भाई शुरुआत में ही दो दो ओवर में मतलब दो जो बॉलर आएंगे ना, मोहम्मद सिराज या जसप्रीत बुमराह, दोनों में से कोई एक निकाल के लेके जा सकता है इनका बैटिंग से। फॉर्म अच्छा नहीं है, ठीक है।
बाकी लेफ्ट आर्म और थोड़े ये फंसते कहाँ है, राइट आर्म फास्ट पे। देखो इनकी वीकनेस क्या है भाई मोहम्मद नईब की, राइट आर्म फास्ट कौन करवाएगा भाई, सिराज, जसप्रीत बुमराह, जो भी आता है, शम्मी, जो भी आता है भाई फंस जाएगा। आठ गेंद पर छह बार छह रन बना के दो बार फंस चुका है, राइट आर्म बॉल पे भी फंसता है ये बंदा। बाकी छोड़िए, आप चालाक है, समझदार हैं। मेहंदी हसन मिराज, ये बंदे की बात करें तो देखो ईशान किशन तक भाई बात करें तो वो भी यहाँ पर से एक तो बॉलिंग कमी मिलने वाला है मेरे ख्याल से, और ईशान किशन के सामने करवाएंगे तो भाई ईशान किशन अच्छा खेल रहा है ऑफिस में, इनके सामने स्ट्रगल है। आज के मैच में चाहो तो थोड़ा सा मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं वो परफॉर्मेंस बैटिंग से ही आ सकता है, अगर आएगा बॉलिंग से तो मेरे ख्याल से उम्मीद थोड़ा कमी कर रहा हूँ जब तक कि कोई और प्लेइंग इलेवन चेंज ना हो। तो इस पर मैं रिस्क ले सकता हूँ, ऑफ स्पिन करवाते हैं, अगर ज़्यादा लेफ्ट हैंड ही घुस जाए तो भाई मस्ट हैव पिक है, बाकी कुछ नहीं है। चौदह मैच में ग्यारह विकेट, दो सौ सतहत्तर रन, रन बढ़िया बना रहे हैं। पाँच मैच में दो सौ पंद्रह रन, आ, भाई देखो पाँच मैच में दो सौ पंद्रह रन बना चुके हैं, इकहत्तर का एवरेज है इंडिया के खिलाफ, बढ़िया कर रहा है बंदा इंडिया के खिलाफ, अच्छा कर रहा है, मगर बस वही है बैटिंग से उम्मीद कर सकते हैं, बॉलिंग से थोड़ा कम है। देखो फिर से बॉलिंग से पाँच मैच में चार ही विकेट मिले, वही चीज़ तो मैं बार बार बता रहा हूँ। आठ मैच में छः विकेट निकाल चुका है, इस वेन्यू पे वन थर्टी सेवन रन भी बना चुका है, बाईस का एवरेज है। फॉर्म अच्छा है, बंदा बढ़िया है, बॉलिंग से कम बैटिंग से थोड़ा उम्मीद आप अगर लगाते हैं कि बैटिंग अच्छा होगा तो फिर पहले इनिंग में बैटिंग आता तो आप ट्राई कर सकते हो। ये फंसता कहाँ है, ये फंसेंगे जाडेजा के बॉल पे। देखो जाडेजा और अक्षर नब्बे बॉल पे पैंसठ रन के तीन बार फंसा चुके हैं। साथ ही साथ में ये कहाँ फंसेंगे, ये फास्ट बॉलर्स पे भी फंसते हैं, क्योंकि जब शुरुआत में ओपन करने आएंगे भाई इनकी विकेट चटक जाएगा। मेरे ख्याल से यहाँ विकेट चटक, ये फॉर्म में बल्लेबाजी भी ज़्यादा अच्छे नहीं कर पाएंगे मेहंदी हसन मिराज। क्यों, उनहत्तर गेंद पर पिचहत्तर रन बना के पांच बार आउट हो चुके हैं। और शुरुआत में पहले क्या था, मिडल ऑर्डर्स पे आते थे तो फास्ट बॉलर्स थोड़े कम खेल खेल पाता था, स्पिन खेलता था। अब जो फास्ट बॉलर है मेरे ख्याल से ये शुरुआत में विकेट गवा जाएगा, फिर बाद में विकेट भी नहीं मिला। एक अच्छा खासा रिस्क लिया जा सकता है सिराज पे, ठीक है। बाकी अगर कोई लेफ्ट हैंड आ गया इंडिया में तो फिर थोड़ा दिक्कत रहेगा, ले लेंगे उस कंडीशन में। लिटन दास भाई सत्ताईस का एवरेज है इस सीजन, तीन सौ बत्तीस रन बना चुके हैं इंडिया के खिलाफ, तीन सौ नौ मैच में तीन सौ पाँच रन, तैंतीस का एवरेज है, बहुत बढ़िया है। इस वेन्यू पे ज़्यादा खेला नहीं, एक ही मैच पंद्रह। मैं ये कहूँगा अगर आपको लगता है कि बांग्लादेश थोड़ा सा रन बना सकता है, थोड़ा टक्कर दे सकता है, अगर थोड़ा बैटिंग फ्रेंडली रहा तो भाई लिटन दास को मिस मत करना। ये बंदा भाई एक ज़बरदस्त पिक हो सकता है आपके लिए, ट्रम्प कार्ड पिक हो सकता है। ये लोग ड्रॉप जरूर करेंगे, लेकिन आप लोगों को अगर कहीं पे भी दिख रहा है, आपको लग रहा है कि ये बांग्लादेश इंडिया को टक्कर देगा, जैसे श्रीलंका ने टक्कर दिया था, इस वजह से कुशल मेंडिस चला था, मैंने आपको बताया था भाई, यही चीज मैं इसमें भी बता रहा हूं। लिटन दास को आप ट्राई कर सकते हो, अगर टक्कर देने वाली मैच हुआ ना तो लिटन दास टक्कर देगा यहां से, ध्यान में रखना, क्योंकि इनका एवरेज ज़्यादा इसमें यहाँ पे खेले नहीं है, लेकिन एवरेज बढ़िया है, अगेंस्ट में अच्छा खेल रहा है भाई बंदा, ठीक है। बाकी फंसते कहाँ हैं, फंसते हैं राइट आर्म फेस पे, देखो बहुत कम फंस रहे हैं। ये फंस रहे हैं कहाँ, यहाँ पे फंसे हैं ये भाई लोग जाडेजा के बॉल पे फंस सकता है, अक्षर पटेल के बॉल पे फंस सकते हैं, लेकिन वो भी अच्छा खेल जाता है बंदा। ये ट्रंप पिक हो सकता है लिटन दास, ध्यान में रखना। अगर टक्कर दे रहा है, पहले नहीं में बैटिंग आ रहा है, तब भी ये लिटन दास एक ट्रंप पिक हो सकता है। आगे बात करते हैं भाई शाकिब अल हसन, बंदे के बारे में बोलने की ज़रूरत नहीं है भाई। ऑर्थोडॉक्स इंडिया के फंसेंगे, बॉलिंग से विकेट मिलने के चांसेस हाई है। इंडिया के खिलाफ 21 मैच में 28 विकेट निकाल चुका है, बेस्ट रहा। इस अगर मैं बात करूं श्रीलंका में 11 मैच में 9 विकेट, तीन, दो सौ तीन रन बना चुका, बहुत बढ़िया। 15 मैच में 469 रन, इस साल बहुत अच्छे फॉर्म में, 15 मैच में 13 विकेट निकाल चुके, 36 का एवरेज, एवरेज है, बेहतरीन है, ज़्यादा कुछ कहूँगा नहीं। फंसते कहाँ हैं कुछ अभी फंस, देखो फंसते कहाँ हैं, फंसते ज़्यादा ये है फास्ट बॉलर्स पे, लेकिन फास्ट बॉलर तब थोड़े कम रहेंगे, ये स्पिन ही आएगा, स्पिन आएगा तो फिर ये स्पिन अच्छा खेल जाता है, तो अच्छा पिक रहेगा, कैप्टनसी का अच्छा चॉइस है। तौहीद हृदय, इसके बाद मैं बात कर रहा तौहीद हृदय की। भाई देखो ये भी एक ट्रंप पिक हो सकता है, अगर शाकिब अल, अगर लिटन दास नहीं चला तो ये एक ट्रंप पिक हो सकता है तौहीद हृदय, ध्यान में रखना। तौहीद हृदय को ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग, ग्रैंड लीग में एक आध टीम में। कारण ये है, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ भाई लोग क्या कारण है। देखो नीचे में बैटिंग है, फास्ट बॉलर्स के सामने नहीं खेलेगा, स्पिन के सामने खेलेगा। स्पिन के सामने की अगर मैं बात करूँ, बयासी गेंद पर चौवन रन बना चुका है, दो बार फंसा है, मतलब जाडेजा अक्सर के सामने थोड़ा सा है, लेकिन ये थोड़ा ठीक ठाक करेगा। फास्ट बॉलर्स पे ज़्यादा फंसता था ये, तो अब जो है मिडल ऑर्डर्स पे आ रहा है। एवरेज देखो 13 मैच में 40 का एवरेज है, 442 रन बना चुका है। वेन्यू पे 51 का एवरेज है, मतलब श्रीलंका में अच्छा खेल रहा है। दो मैच में 105 दो रन बना चुका है। रिसेंट में देखो 82 रन बना चुका है यहाँ पर, यहाँ पे 22 नॉट आउट गया, यहाँ पे 16, यहाँ पर 51। एक ट्रम्प पिक हो सकता है, ध्यान में रखना। इंडिया के खिलाफ अभी तक खेला नहीं है, इस मैच में अगर खेलता है एक ट्रम्प पिक हो सकता है। अगर वही वाली बात है, अगर टक्कर देने वाला मैच हुआ तो तौहीद हृदय ये अच्छा कर सकता है। फिर आप लोग बॉलर्स पे थोड़ा रिस्क लेके तौहीद हृदय को ले सकते हो, ठीक है, मना नहीं करूंगा भाई, अगर आपने सोचा है लेने की तो जा सकते हो, ट्रम्प पिक हो सकता है। आफिफ हुसैन भाई कुछ कहने की जरूरत नहीं है, 8 मैच में 67, 11 का एवरेज, 3 मैच में 14 रन, 4 का एवरेज रहा है इंडिया के खिलाफ, रन ही नहीं आ रहे, बोलना अभी सही नहीं है। शमीम हुसैन 3 मैच में 32 रन, 10 का एवरेज है भाई, इनको क्यों लेके आ रहे हैं, इंडिया के खिलाफ खेले नहीं है। इस यहाँ वेन्यू की बात करें, एक ही मैच खेला जिसमें 5 रन बनाए हैं, बेकार है भाई, खेला खिलाई क्यों रहा है। ये बंदा बढ़िया है तस्किन अहमद भाई, इसके स्टैट्स देखो, 11 मैच में 21 विकेट निकाल चुका है, 2023 में बहुत अच्छे फॉर्म में, विकेट टेकिंग नेचर का है, 7 गेंद पे 14 विकेट निकाल चुका है इंडिया के खिलाफ। एक बंदा जो कर रहा है रेगुलरली, ये बंदा कर रहा है तस्किन अहमद। 5 मैच में 10 विकेट निकाल चुका है श्रीलंका में, अभी तक सबसे जबरदस्त अगर कोई बॉलर है बांग्लादेश की तरफ से, ये बॉलर है। और जो ये बॉलिंग अटैक है, आप लोग देखें यहाँ पर राइट आर्म फास्ट है, फंसते हैं कई बार अपने इंडिया के बल्लेबाज भी कई बार फंस चुके हैं। और देखो अगर ये आंकड़े देखोगे तो समझ जाओगे भाई कि क्या है, 7 मैच में 14 विकेट, बहुत बढ़िया लेंथ, लाइन एंड लेंथ पे बॉलिंग करवाते हैं, मस्ट है पिक।
Nasum Ahmed trump card grand league का पिक बना सकते हो। क्यों? क्योंकि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स पे अगर इंडिया गलती फिर से कर दोहराता है, मेरे ख्याल से फिर से नहीं दोहराने वाला, दुनित वेलालागे वाला, अगर गलती दोहराता है भाई नुसुम अहमद, क्योंकि स्पिन फ्रेंडली है, मदद मिल सकता है। चार मैच में तीन विकेट निकाल चुका है। थोड़े आंकड़े खराब हैं, इंडिया के खिलाफ भी विकेट नहीं मिला, आंकड़े थोड़े खराब हैं, तो ड्रॉप ही करके चलो। ग्रैंड लीग में अगर सोच रहे हो तो ले सकते हो, मना नहीं करूंगा। Hasan Mahmud right arm fast, उतना ज़्यादा शायद से फंसेंगे नहीं, इंडिया के खिलाफ विकेट नहीं मिला। इस वेन्यू पे एक मैच में तीन विकेट मिला, दस मैच में सोलह विकेट निकाल चुका है। हाँ, अगर डेथ में करवाते हैं, हसन महमूद क्या होता है, कई बार डेथ में बॉलिंग करवाने चले जाते हैं, वहां पर विकेट मिल सकता है भाई। ट्रम्प कार्ड, क्योंकि लोग ड्रॉप करेंगे, ग्रैंड लीग का ट्रम्प कार्ड बना सकते हो आप लोग। मैं देखो सब चीज़ से बता रहा हूँ, है बहुत सारे खिलाड़ी, लेकिन किस किस चीज़ में आप लोग ले सकते हैं, ये सब ग्रैंड लीग में सोचना है। क्यों? क्योंकि इसको लोग नहीं लेंगे। ये ग्रैंड डेथ में किसको पता कि ये डेथ में भी बॉलिंग दे देता है। बांग्लादेश कई बार डेथ में बॉलिंग दिया हसन महमूद को। फॉर्म अच्छा है, एक मैच में तीन विकेट श्रीलंका में निकाल चुका है, एक ही मैच खेला जिसमें तीन विकेट मिल गए। यहां पर से बात करूं दस मैच में सोलह विकेट, खिलाड़ी बढ़िया है, बेहतरीन खिलाड़ी है, लेकिन इंडिया के बैट्समैन भी अच्छा खेलते हैं, ठीक है। डेथ में बॉलिंग विकेट मिल सकता है, बस इतना कह रहे हैं। क्योंकि बाद में भाई क्या है ना, अक्षर पटेल के बाद में तो विकेट ही मतलब सारे गिर, गिर ही जाते हैं, उसमें बाद में कोई टिकता नहीं है। शोरीफुल इस्लाम एक मेन गेंदबाज, left arm fast medium pacer हैं, सारे इंडियन बैट्समैन फंसते हैं, इंपॉर्टेंट पिक रहेगा भाई ये बंदा, ठीक है। सात मैच में चौदह विकेट निकाल चुका है, बढ़िया बॉलिंग कर रहा है, इंडिया के खिलाफ खेला नहीं है, इस बार खेलेगा, और दो मैच में तीन विकेट निकाल चुका है श्रीलंका में, फॉर्म बढ़िया है। ये भाई सारा चीज़ मैंने कवर कर दिया। टीम देख लीजिए क्या मैंने बनाया है, और आप लोगों को मैं बता देता हूँ इसमें क्या क्या चेंजेस आप लोग कर सकते हैं, किस किस को ट्राई कर सकते हैं। मज़ा आया होगा, आप लोग सब्सक्राइब दबा दो भाई, थक गया मैं बोलते बोलते, इतने देर से बोल रहा हूँ और इतना रेगुलरली बोल रहा हूँ। लाइक कर दो मेरे भाई, थक गया, इतना मेहनत भाई, थक गया हूँ। लाइक और सब्सक्राइब का बटन दबा देना। देखो क्या मेरा टीम है, के एल राहुल, विराट कोहली, शुभमन गिल, रोहित शर्मा। देखो भाई यहाँ पर है शोरीफुल इस्लाम, ये भाई ट्रम्प कार्ड पिक लेके चल रहा हूँ मैं शोरीफुल इस्लाम को। पहले इनिंग में बॉलिंग आएगा, मस्ट पिक है। हसन महमूद को भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन टीम खराब होगा। कहाँ खराब होगा, इसको हम लोग ड्रॉप कर सकते हैं। हालांकि सिर्फ बैटिंग बैटिंग से इस बार ऊपर में आएगा, विकेट गवा जाएगा, तो ये मैं यहाँ से ड्रॉप कर सकता हूँ मेहंदी हसन मिराज को, ठीक है। बुमराह मेरे टीम में रहेंगे, कुलदीप रहेंगे, जाडेजा रहेंगे। यहाँ पर एक एक चीज़ आप लोग कर सकते हो, वो क्या है भाई, क्योंकि शरीफुल इस्लाम है, लेफ्ट आर्म के सामने फंसते हैं, रोहित शर्मा और शुभमन गिल में से कोई एक भाई यहाँ से जल्दी निकल सकता है, चांसेस बन सकते हैं, क्योंकि वो फंसते हैं ज़्यादा देर फिर मुश्किल होगा। बाकी देखो खिलाड़ी बहुत बढ़िया, अगर गलती नहीं करेंगे तो फिर टिके रहेंगे, दुनिया भर के लोग इन दोनों के साथ में आते रहेंगे, तो ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है स्मॉल लीग में। ग्रैंड लीग में क्या करना है, इन दोनों पे एक में से किसी एक पे रिस्क लेना है, और रिस्क लेके, क्योंकि फिर आप लोग क्या करोगे, ईशान किशन को यहाँ जगह दे सकते हो। अगर मौका बनाना भाई बंदा, वो बंदा आपको ग्रैंड लीग लगाएगा।
ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान में रखना। अब यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर आप लोगों को एक खत्म हो गया, अब आप लोगों को यहाँ पर एक बैट्समैन भी डालना है, तो किसको डालना है, आप एक टीम बना सकते हो जिसमें कि लिटन दास, ध्यान में रखिएगा, लिटन दास और तौहीद हृदय में से कोई एक, अगर बांग्लादेश ने अच्छा टक्कर दिया बैटिंग में तो ये लिटन दास और तौहीद हृदय में से कोई एक ज़बरदस्त आएगा। मैं पहले बता रहा हूँ, ग्रैंड लीग में ड्रॉप कर रखा है लोगों ने, ठीक है। तो आप अगर देखें तो तीन विकेट कीपर के साथ में किसने टीम बनाया अभी तक? किसी ने नहीं बनाया। बनाओ तीन विकेट कीपर के साथ में बनाओ। यहां पर उस कंडीशन में सिर्फ और सिर्फ शाकिब अल हसन को ले लो, जाडेजा को भी मिस कर दो। जाडेजा को मिस कर दोगे तो यहां पर देखो कुलदीप हो जाएंगे, यहां पर जसप्रीत बुमराह हो जाएंगे, तो फिर आप लोग यहां पर जो नए कोई भी गेंदबाज आ रहा है, सिराज सिराज हो या फिर शामी हो, इनको थोड़ा ट्राई कर सकते हो। बाकी जाडेजा देखो एक अच्छे पिक रहेंगे नो डाउट, लेकिन बैटिंग से कम मौका बन रहा है, बॉलिंग से विकेट थोड़ा कम ही मिल रहा है, आप लोग देखे हो बार ज़्यादा कई बार नहीं मिल रहा है। तो ये तीन विकेट वाला फॉर्मूला आप लोग ट्राई कर सकते हो इस मैच में। लिटन दास, के एल राहुल, ईशान किशन, लोग कोई भी नहीं लेके आता है तीन विकेट, सब ऑलराउंडर में सोचेंगे, ठीक है। <clears throat> बाकी कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की विराट कोहली का बांग्लादेश के खिलाफ बहुत अच्छा आंकड़ा है, आप ट्राई कर सकते हैं। इनके सामने देखो लेफ्ट हैंड ही नहीं आएंगे, बॉलिंग लेफ्ट हैंड ही का शायद से ना ही आए, और फिर ये बैटिंग अच्छा करते हैं, स्पिन के सामने बढ़िया खेलते हैं। फंसते शाकिब अल हसन पे हैं, ध्यान में रखिएगा, ये इनका बहुत अच्छा टक्कर रहता है शाकिब अल हसन के साथ में। साथ ही साथ में के एल राहुल के भी अच्छे परफॉर्मेंस आने के चांसेस हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। शाकिब अल हसन एक अच्छा चॉइस है कैप्टन वाइस कैप्टन से। चार पिक बता रहा हूँ भाई, के एल राहुल, विराट कोहली, शाकिब अल हसन, साथ ही साथ में आप लोग अगर चाहो तो यहाँ पर पहले इनिंग में अगर बॉलिंग आ रहा है तो डेथ में टस्किन भी करवा सकता है, शोरीफुल कर सकता है, हसन महमूद कर सकता है। डेथ बॉलर्स को भी वाइस कैप्टन कई बार हम लोग करते हैं तो बेनिफिट मिलता है। या फिर जसप्रीत बुमराह जो रेगुलरली विकेट निकाल रहे हैं, एक वाइस कैप्टनसी के ज़बरदस्त चॉइस हो सकते हैं। कुलदीप रेगुलरली भाई पूरा बांग्लादेश, हालांकि बांग्लादेश के खिलाफ देखो ज़्यादा विकेट नहीं मिला है कुलदीप को, ये चीज़ ध्यान में रखना। तो ये थोड़ा रिस्की रहेगा कि कुलदीप को कि हम लोग कितना ऑर्डर रखे या ना रखे, क्योंकि सबको पता है ये रेगुलरली विकेट ले, इस पर कोई रिस्क ही ना ले, कहेंगे भाई कैसे भी आप खराब बॉल करवाओ तब भी हम रुक के खेलें, समझ रहे हो, क्योंकि चार चार विकेट निकाल जा रहे हैं, पाँच पाँच। तो यहाँ पर थोड़ा सा कुलदीप पे थोड़ा दिक्कत हो सकता है कि ये सामने वाला टीम रिस्क ही ना ले, क्या भैया आपको मैं आओ आपकी स्वागत करता हूँ, आराम से खेलता हूँ मैं, मैं नहीं खेल रहा आपको, <laughs> ऐसा होता है ना कई बार, तो ये चीज़ भी देखने को मिल सकता है। तो भाई होपफुली आप लोग समझ पाए हैं क्या क्या चीज़ें हैं और क्या क्या देखने को मिल सकता है।
बनाइए अपना ग्रैंड लीग टीम, लगाइए ग्रैंड लीग टीम। बाकी भाई मैच जब होगा तब मेरी बातें याद करोगे और कहोगे भाई कुछ इसी तरीके से तो आप बता रहे थे भाई, वही चीज़ देखने को मिल रहा है। समझ में आया भाई, मज़ा आ जाएगा। कल फिर से नेक्स्ट टाइम ज़रूर आना और वीडियो फिर से देख लेना भाई, लाइक कर देना। अगर मैच ख़त्म हो गया है तब मैच जब ख़त्म हो जाए तब भाई कमेंट अगर कर सको तो आके कमेंट कर देना कि वीडियो कैसा लगा और मैच कैसा लगा। तो TELEGRAM पे बाकी सब चीज़ मैं बताऊंगा, तो जल्दी से जाके TELEGRAM पे जुड़ो। TELEGRAM का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है, पहले कमेंट में मैंने पिन कर दिया, पहले कमेंट में जाइए। फ्रॉड लोगों से बचिए भाई लोग, फ्रॉड लोग मेरे नाम से बहुत सारे चैनल खोल रखे हैं। पहले कमेंट में जाइए, ADDA GURU नाम से एक TELEGRAM का लिंक है ब्लू कलर का, जैसे क्लिक करोगे TELEGRAM पे आ जाओगे, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो भाई लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। लव यू ऑल भाई, इसी तरीके से प्यार बरसाते रहो, लव देते रहो। टाटा बाय बाय, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में।